प्रधानमंत्री मोदी की साधना पूरी हो गई है और इसके बाद आप देखिए यहाँ पर उन्होंने पुष्प अर्पित कर नमन किया है। पीएम अब यहाँ से रवाना हो रहे हैं। जैसा कि हमने आपको बताया कि 45 घंटे तक कठोर तप किया है प्रधानमंत्री मोदी ने। यहाँ पर मौन साधे रखा, सूर्य की उपासना की, मंदिर में ध्यान लगाया, माला का जाप किया और साथ ही साथ विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद अब यहाँ से वो दिल्ली के लिए रवाना होंगे। आसान नहीं था छिहत्तर दिनों तक देश के अलग अलग हिस्सों में जाकर चुनाव प्रचार करना। 206 के आसपास प्रधानमंत्री मोदी ने रैलियां की, इसके अलावा 80 से अधिक उन्होंने इंटरव्यू दिए और इसके बाद जब चुनाव प्रचार का शोर थमा तब वो सीधा पहुंच गए kanyakumari, जहां पर स्वामी विवेकानंद ने जाकर भारत को जाना था। वहीं पर प्रधानमंत्री मोदी ने जाकर 45 घंटे का कठोर तप किया, ध्यान लगाया और अब जबकि वो बोट पर सवार होकर यहाँ से रवाना हो रहे हैं तब ये तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। वो बोट के भीतर से बैठकर वो इस प्रतिमा को निहार रहे हैं और यहाँ से पीएम मोदी अब आगे बढ़ रहे हैं।
तो ये तस्वीरें आपके सामने। 45 घंटे की ध्यान साधना पूर्ण करने के बाद उन्होंने सबसे पहले बाहर जाकर माल्यार्पण किया, स्वामी विवेकानंद के चरणों में गुलाब के फूलों की माला अर्पित की, उनको प्रणाम किया, उनके चरण स्पर्श किए और उसके बाद अब प्रधानमंत्री मोदी वहां से रवाना हो रहे हैं। कड़ी सुरक्षा के बीच प्रधानमंत्री मोदी की ये ध्यान साधना पूरी हुई है kanyakumari में और पीएम मोदी की ध्यान साधना पूरी होने के बाद अब वो वहां से रवाना हो रहे हैं। तो लगातार 45 घंटे तक उन्होंने वहां पर ध्यान लगाया, मेडिटेशन किया और उससे जुड़ी हुई तस्वीरें बीजेपी की ही ओर से शेयर की गई, जहां पर प्रधानमंत्री मोदी भगवा वस्त्र धारण किए हुए आंखें बंद करके ध्यान लीन नजर आ रहे हैं, जाप कर रहे हैं, ध्यान मुद्रा में बैठे हैं। सामने दीवार पर ओम अंकित है, आगे अगरबत्तियां जल रही हैं और अलग-अलग तस्वीरों के माध्यम से इस ध्यान साधना को बीजेपी ने सामने रखा, लेकिन विपक्ष ने इस पर भी वार किया और इसको एक स्टंट करार दिया, इस पर आपत्ति जताई। इस ध्यान साधना पर यह भी कहा गया कि देश का पैसा बर्बाद हो रहा है, लेकिन बीजेपी ने इस पर काउंटर अटैक करते हुए कहा कि यहाँ किसी भी तरह के नियम का उल्लंघन नहीं हो रहा, ना तो कोई जनसभा हो रही है, ना कोई पॉलिटिकल स्टेटमेंट और ना ही ऐसी कोई बात जिससे वोटिंग को प्रभावित किया जा सके, ना ही ऐसा कोई बयान या आयोजन। एक ध्यान साधना चल रही है, कोई भी ध्यान लगा सकता है। प्रधानमंत्री मोदी ने 45 मिनट, माफ कीजिए, 45 घंटे तक ये ध्यान साधना की और वो अब पूर्ण हो चुकी है और प्रधानमंत्री अब वहां से रवाना हो रहे हैं।